Hello everyone, welcome to a new video. आज के इस वीडियो में हम Arduino प्रोग्राम करेंगे for an single LED. So ये जस्ट बिगिनर्स के लिए है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें Arduino ओपन कर लेना है। सो, मैंने यहाँ पे न्यू विंडो खोल रखी है, हम इसको पहले सेव कर लेंगे। सो, मैं इसको नेम दे देता हूँ LED program. सो आपने जब न्यू विंडो ओपन की तो आपको यहाँ पे दो फंक्शन दिख रहे हैं, एक वॉइड सेटअप वॉइड लूप। अभी आपको ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं कि ये दोनों क्या करेंगे, सिंपली हम कोड करते जाएंगे एंड then आपको पता चलता जाएगा। तो जो वॉइड सेटअप में कोड होता है वो सिर्फ एक बार रन होता है और वॉइड लूप में वो इनफाइनाइट टाइम्स तक रन होता रहता है हमेशा। आप जब तक कोड को रन कराना चाहते हैं तब तक रन होता रहेगा, अगर आपने कोई ब्रेक स्टेटमेंट वगैरह यूज़ नहीं किया है। तो सबसे पहले हमें वॉइड सेटअप में बहुत सारी चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं, लेकिन शुरुआती टाइम में हमें जो करना होता है कि हम जो भी पिन इनपुट या आउटपुट के लिए यूज़ करना चाह रहे हैं उसको डिक्लेयर करना होता है। तो मैं यहाँ पे जो मैं एलईडी के लिए पिन यूज़ करने जा रहा हूँ उसको मैं उसको इनिशियलाइज करूँगा या डिक्लेयर करूँगा। सो पिन मोड एक फंक्शन होता है जिससे हम पिन्स को डिक्लेयर करते हैं कि वो इनपुट है या आउटपुट है। तो उसके बाद मुझे पिन नंबर लिखना होगा, तो मैं यहाँ पे पिन नंबर थर्टीन यूज़ कर रहा हूँ जो कि एक डिजिटल पिन है। नेक्स्ट कॉमा के बाद में हमें दूसरा आर्गुमेंट पास कराना होता है जो कि होता है इनपुट और आउटपुट। ये कैपिटल लेटर्स में लिखा जाएगा, केस सेंसिटिव है। सो मैंने यहाँ पे आउटपुट लिख दिया है। इससे क्या होगा कि मेरी थर्टीन जो पिन है उस पर एक आउटपुट सिग्नल जनरेट होगा, लेकिन यहाँ पे ये नहीं अभी डिसाइड हुआ कि वो सिग्नल हाई होगा या लो होगा। तो अभी जो हमें एलईडी ग्लो करानी है वो इस लूप में हम उसके लिए कोड लिखेंगे। ये ये जो लूप होता है ये सिंपली वाइल लूप की तरह होता है। अगर हम वाइल लूप में उसको ट्रू कंडीशन दे दें जो हमेशा ट्रू रहे तो कॉन्टिन्यूसली रन होता रहेगा। वैसे ये वाइल लूप है। तो हम थर्टीन पिन पे सिग्नल जनरेट करना चाह रहे हैं हाई, तो मैं लिखूंगा digitalWrite, ये केस सेंसिटिव है तो digitalWrite का डब्ल्यू कैपिटल रहेगा। digitalWrite पिन नंबर बतानी होगी अगेन हमें थर्टीन। कैसा नेक्स्ट जो आर्गुमेंट रहेगा वो हमें ये देना है कि कैसा सिग्नल जनरेट करना है, हाई या लो। तो हमारी एलईडी हाई पे ग्लो करेगी तो मैं हाई यहाँ पे लिखूंगा।
तो ये एक सिंपल सा कोड हो गया एक एलईडी को ग्लो कराने के लिए। तो सबसे पहले इसको हम करके देखते हैं, प्रोग्राम को अपलोड करते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो मैं एलईडी थर्टीन मैंने इसलिए सेलेक्ट किया क्योंकि उसके पास में ग्राउंड भी है, तो डायरेक्ट मैं एलईडी इसमें कनेक्ट कर सकता हूँ। वैसे आप चाहें तो इसमें रजिस्टर भी लगा सकते हैं क्योंकि इतना हाई करंट होता नहीं है कि एलईडी बर्नआउट हो जाएगा, तो इसलिए डायरेक्ट हम इसमें लगा सकते हैं क्योंकि ये सिर्फ सिग्नल जनरेट करेगा। सो पॉजिटिव वाला जो टर्मिनल होना चाहिए वो थर्टीन आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, पॉजिटिव टर्मिनल थर्टी थर्टीन पे और ग्राउंड वाला हमें ग्राउंड पिन में अटैच कर देना है। सो, इसमें शायद एक पहले से प्रोग्राम अपलोड है, तो अभी मैंने इसको अपलोड नहीं किया, तो चलिए अपलोड करते हैं। सो, अभी आप स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे कि प्रोग्राम अपलोड हो गया और Arduino की वीडियो में भी देख पा रहे होंगे कि एलईडी अब कंटिन्यूअसली ग्लो कर रही है। अब यहाँ पे आप कई सारे पैटर्न्स इस्तेमाल कर सकते हैं कि कितने टाइम तक उसको टर्न ऑफ रहना है, कितने टाइम बाद फिर से ऑन होना है। सो, जैसा कि हमें पता है कि ये वॉइड लूप जो फंक्शन है इसमें कॉन्टिन्यूसली चीज़ें रिपीट होंगी, ठीक है। तो मैं एक यहाँ पे फंक्शन इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ जिसका नाम है डिले। सो डिले क्या करता है कि कुछ टाइम के लिए पास हो जाता है। सो, जैसे कि मैं इसमें 200 लिखता हूँ तो 200 का मतलब है टू हंड्रेड मिली सेकेंड में है। ये जो न्यूमेरिकल वैल्यू है ये मिली सेकेंड में है। तो इसका मतलब है कि ये प्रोग्राम जो होगा हमारा, जो कोड बाय कोड रन हो रहा होगा, ये 200 मिली सेकेंड के लिए यहाँ पे पास हो जाएगा। फिर मैं digitalWrite लिखूंगा 13। सब digitalWrite में पहला आर्गुमेंट जो रहता है वो पिन नंबर, दूसरा आर्गुमेंट रहता है सिग्नल का लेवल। सो पहले हमने हाई दिया था, अब लो देंगे, देखते हैं क्या होता है। देन अगेन हम एक डिले देंगे 200 मिली सेकेंड का। आप ये डिले इंक्रीज और डिक्रीज भी कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग। सो प्रोग्राम को अपलोड करते हैं। तो अभी कंपाइलेशन शुरू हो गया। सो, अभी आप Arduino की वीडियो में भी देख पा रहे होंगे कि जो Arduino पे जो एलईडी कनेक्टेड है वो अब ब्लिंक कर रहा है। तो ये जो टर्न, सबसे पहले क्या हो रहा है यहाँ पे, सबसे पहले यहाँ पे हम इसको हाई सिग्नल दे रहे हैं तो एलईडी ग्लो कर रहा है। देन उसके बाद हम डिले दे रहे हैं 200 मिली सेकेंड का। इस टाइम पीरियड में क्या हो रहा है कि वो सिर्फ 200 मिली सेकेंड के लिए ही ग्लो कर रहा है, क्योंकि उसके बाद ये कोड जो होगा, हमारा जो प्रोग्राम होगा वो यहाँ पे आके रुक जाएगा 200। तो यहाँ पे रुकने से पहले क्या हमने कंडीशन दे रखी थी कि इसको हाई सिग्नल देना है। देन उसके बाद में जैसे ही 200 मिली सेकेंड पास आउट होगा, यहाँ पे हमने digitalWrite 13 कॉमा लो कर दिया। सो, अभी ये लो वोल्टेज जा रहा, मतलब लो सिग्नल जा रहा है। सो, यहाँ पे हमारा एलईडी जो है वो टर्न ऑफ हो रहा है, बट कितने टाइम के लिए टर्न ऑफ हो रहा है, 200 मिली सेकेंड के लिए टाइम ऑफ हो रहा है। सो, आप ऐसे इसमें कई सारे पैटर्न्स यूज कर सकते हैं, लूप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। वो हम चीज़ें सारी आगे सीखेंगे, क्योंकि अभी ये हम एक शुरुआत कर रहे हैं, तो एक हम बेसिक प्रोग्राम से शुरुआत कर रहे हैं और आगे बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। So thank you for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें एंड Instagram पर भी फॉलो कर लें, वहाँ हम डेली सर्किट से रिलेटेड पोस्ट अपलोड करते हैं। सो काफ़ी नॉलेजेबल चीज़ें डालते हैं, आपको हेल्प करेंगे। Thank you again and have a great day.